पिछली कड़ी में हमने चर्चा की थी कि जब चुनार के अफगान शासक आदिल शाह के प्रधान सेनापति हेमू ने सुना कि Humayun मर गया है, सिकंदर शाह सूरी मानकोट के किले में बंद है तथा Beram khan akabar को लेकर दिल्ली की तरफ आ रहा है, तो हेमू ने आगरा पर धावा बोल दिया। आगरा अधिकार में आने के बाद हेमू ने दिल्ली भी जीत ली। इसके बाद उसने संभल की ओर रुख किया, किंतु संभल में नियुक्त मुगल गवर्नर हेमू का नाम सुनकर ही भाग छूटा। जिस समय हेमू ने दिल्ली पर अधिकार किया, उस समय हेमू का धूर्त स्वामी अदली उर्फ आदिल शाह अपनी बेशुमार औरतों के साथ चुनार के दुर्ग में रंगरेलियां मनाता रहा। इस महत्वपूर्ण ऐतिहासिक घटनाक्रम से उस निकम्मे अफगान शासक का कुछ भी लेना देना नहीं था। इस समय तक हेमू को आदिल शाह के पतित चरित्र से इतनी घृणा हो गई थी कि हेमू ने स्वयं को मन ही मन उसकी अधीनता से मुक्त कर लिया था। किंतु ऊपरी तौर पर दिखावे के लिए हेमू आदिल शाह को बादशाह कहता रहा। आगरा और दिल्ली अधिकार में आ जाने के बाद हेमू ने अदली को इस विजय की कोई सूचना नहीं भेजी और स्वयं ही अपने बलबूते पर भारत भूमि को म्लेच्छों से मुक्त करवाकर हिंदू पद पादशाही की स्थापना के स्वप्न संजोने लगा। दिल्ली हाथ में आ जाने के बाद हेमू ग्वालियर से लेकर सतलज नदी तक के संपूर्ण क्षेत्र का स्वामी हो गया। अपनी विशाल गज सेना के साथ उसने दिल्ली में प्रवेश किया। उसने दिल्ली के दुर्ग को यमुना जी और गंगा जी के जल से धुलवा कर पवित्र किया और एक दिन शुभ मुहूर्त निकलवा कर महाराज विक्रमादित्य हेमचंद्र के नाम से दिल्ली के सिंहासन पर विधिवत आरूढ़ हुआ। सदियों से बेरहम तुर्कों के क्रूर शासन के अधीन अपने दुर्भाग्य पर आठ आठ आंसू बहाती हुई हिंदू जनता को महाराज विक्रमादित्य हेमचंद्र के सिंहासनारूढ़ होने पर सहसा विश्वास ही नहीं हुआ। जनता ने कभी स्वप्न में भी नहीं सोचा था कि कभी ऐसा दिन भी आएगा जब दिल्ली पर पुनः हिंदू राजा का शासन होगा।
भारत की जनता को यह दिन देखने का सौभाग्य पूरे तीन सौ पैंसठ साल बाद प्रकट हुआ था। भले ही इस दीर्घ अवधि में पीढ़ियाँ बदल गई थीं, किंतु भारत की जनता ईस्वी ग्यारह सौ बानवे के उस काले वर्ष को कभी भी नहीं भूल सकी थी, जब तराइन के दूसरे युद्ध में मोहम्मद गौरी ने दिल्लीधीश्वर पृथ्वीराज चौहान को छल से मारकर दिल्ली पर अधिकार किया था। तब से ही भारत के हिंदू अपने ही देश भारतवर्ष में गुलामों से बदतर जीवन यापन कर रहे थे। भारत की हिंदू जनता कभी नहीं भूल सकी कि महाराज पृथ्वीराज चौहान को परास्त करके मोहम्मद गौरी ने भारतवर्ष की अपार संपत्ति को अचानक ही एक साथ हड़प लिया था, जिसके कारण देश की जनता एक साथ ही व्यापक स्तर पर निर्धन हो गई थी। पीढ़ी दर पीढ़ी वे किस्से भारत की जनता में चले आते थे कि किस प्रकार मोहम्मद गौरी के गुलामों और सैनिकों ने पूरे देश में भय और आतंक का वातावरण बना दिया था। पृथ्वीराज चौहान की मृत्यु के बाद से ही हिंदू राजाओं का मनोबल टूटने लगा। म्लेच्छ सेनाओं द्वारा हज़ारों लाखों ब्राह्मण मौत के घाट उतार दिए गए। स्त्रियों का सतीत्व भंग किया गया। मंदिर एवं पाठशालाएँ ध्वस्त करके मस्जिदों में बदल दी गईं। दिल्ली का विष्णु मंदिर जामा मस्जिद में बदल दिया गया। धार, वाराणसी, उज्जैन, मथुरा, अजमेर, जालौर आदि की संस्कृत पाठशालाएँ ध्वस्त करके देखते ही देखते मस्जिदें खड़ी कर दी गईं। अयोध्या, नगरकोट और हरिद्वार जैसे तीर्थ जलाकर राख कर दिए गए। हिंदू धर्म का ऐसा पराभव देखकर जैन साधु उत्तरी भारत छोड़कर नेपाल, श्रीलंका तथा तिब्बत आदि देशों को भाग गए। बहुत से जैन साधुओं ने दक्षिण भारत में शरण ली। पूरे देश में हाहाकार मच गया। बौद्ध धर्म तो हूणों के हाथों पहले ही भारत में पराभव को प्राप्त हो चुका था। अब जबकि तीन सौ पैंसठ वर्ष बाद महाराजा विक्रमादित्य हेमचंद्र दिल्ली के अधीश्वर हुए तो देशवासियों का उत्साह विशाल झरने की भांति फूट पड़ा। महाराज हेमचंद्र की सेना में इस समय अधिक संख्या अफगान एवं तुर्क सैनिकों की थी, किंतु जैसे ही उन्होंने दिल्ली पर अधिकार किया, बहुत से हिंदू सैनिक दूर दूर से आकर दिल्ली पति की सेना में भर्ती होने लगे। महाराज हेमचंद्र स्वयं भी हिंदू जनता के इस उत्साह को अत्यंत आश्चर्य और कौतूहल से देखते थे।
ऐसा नहीं था कि इस समय उत्तर भारत का जन सामान्य चारों तरफ़ रक्तपात और लूटमार करती हुई सिकंदर शाह सूरी, इब्राहिम खां, आदिल शाह और Beram khan की सेनाओं को भूल गया था। जनता पूरी तरह आशंकित और भयभीत थी कि कहीं महाराज विक्रमादित्य हेमचंद्र चार दिन की चांदनी सिद्ध न हो। वस्तुतः यह भय और आशंका ही जन सामान्य के बड़ी संख्या में दिल्ली की तरफ़ उमड़ पड़ने का कारण था। जनता चाहती थी कि जब तक महाराजा विक्रमादित्य हेमचंद्र दिल्ली के तख्त पर हैं, तब तक ही सही कुछ धर्म, कर्म और पुण्य लाभ अर्जित कर लिया जाए। महाराज हेमचंद्र के राजा बनने की प्रसन्नता में घर घर शंख, घड़ियाल और नगाड़े बजने लगे। हज़ारों की संख्या में हिंदू जनता दूर दूर से चलकर दिल्ली पहुँचने लगी। दिल्ली की गलियाँ, चौक, यमुना जी के तट और समस्त जनस्थल इन नागरिकों से परिपूर्ण हो गए। महाराज विक्रमादित्य हेमचंद्र की जय जयकार से पूरी दिल्ली गूंजने लगी। सुहागिन स्त्रियों के झुंड के झुंड मंगल गीत गाते हुए मंदिरों की तरफ़ जाते हुए दिखाई देने लगे। टूटे हुए मंदिरों की दीवारें फिर से ठीक की जाने लगीं। सैकड़ों साल से सुनसान पड़े मंदिरों में फिर से दीपक जलने लगे और आरतियाँ होने लगीं। मंदिरों के शिखरों पर केसरिया ध्वजाएँ लहराने लगीं। घर घर वेद पाठ होने लगे तथा द्वार द्वार पर गौ माता की पूजा आरंभ हो गई। चावल के आटे से चौक पूरे गए और केले के पत्तों से तोरण सजाए गए। घरों के आँगन यज्ञों की वेदी से उठने वाले सुवासित धुएँ से भर गए। जब से महाराज हेमचंद्र दिल्ली के राजा हुए, तब से दिल्ली में हर रात दिवाली मनाई जाने लगी। यमुना जी का तट देश भर के तीर्थ यात्रियों से पट गया। दूर दूर से आने वाले हज़ारों श्रद्धालु रात्रि में एकत्रित होकर यमुना जी की आरती करते। महाराज हेमचंद्र भी हाथी पर सवार होकर यमुना जी के दर्शनों के लिए जाते। सैकड़ों वेद पाठी ब्राह्मण कंधे पर जनेऊ और गले में पीतांबर डाले हुए महाराज के पीछे पीछे चलते। महाराज हेमचंद्र अकाल के इस कठिन समय में याचकों, ब्राह्मणों और बटुकों को अपने हाथ से भोजन करवाते और उन्हें धन, धान्य तथा वस्त्र प्रदान करते। अगली कड़ी में देखिए, akabar ने अपनी प्रेमिका Beram khan को समर्पित कर दी। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। धन्यवाद।